शहर में प्लास्टिक के डिस्पोजल के प्रदूशन और दुश प्रभावों को रोकने के लिए नगर निगम ने सागर का सुकून नाम से पहल के शुरू की है इसके तहतर अविवार को नगर निगम ने चक्रा घाट श्वेत्र के छोटे दुकानदारों को मुफ्त में कांच के गलास उपलब्ध कराएं इस दौरान दुकानदारों ने अपने पास रखे डिस्पोजल गलास निगम अमले को सौपे फिजीक के ओर निउरो डिहांफ होस्पिटिल आधुनिक मैशीनों से युक्त फिजियो थेरपी पता है पारस विद्या विहार स्कूल के सामने तिली रोड सागर चाय दुकानदार गन्ना रस दुकानदार चाट दुकानदार निगम के और से कांच के गलास पाकर काफी खुश हुए नगर निगम आयुकत राजकुमार खत्री ने दुकानदारों को कांच के गलास सौंपते हुए कहा कि आगे से डिस्पोजल गलास उप्योग करते हुए मत दिखाना नहीं तो कारवाई के लिए तयार रहना हमारा उद्देश यही है कि बाजार से डिस्पोजल गलास गायब करना है इससे शेहर को सुच रखने में काफी रहत मिलेगी उन्होंने कहा कि एक तरफ सखती भी जारी रहेगी चोटे दुकानदारों को रोकने के साथ ही उन्हें वैकल पिक वैवस्था दी है जहां समझाईश की जरुरत होगी वहां समझाएंगे और जहां जर्मानी की जरुरत लगेगी तो अर्थ दंड भी वसू लेंगे आयुक्त ने निगम कार्याले में इंजिनियर जून प्रभारियों वाड सफाई दरोगाउं स्मार्ट सिटी कर्मचारियों की मेटिंग लेकर सफाई पर विशेश ध्यान देनी की हिदायत दी निर्मान एजिन्सियो द्वारा शहर में फैलाए गया मटेरियल को जल्द हटाने की बात कहते हुए कहा कि अगर सामान नहीं उठा तो सी एंडी प्लांट भेज दिया जाएगा लाने जाने का खर्चा निर्मान कंपनी से वसूला जाएगा बारिश पूर वणनालियों की सफाई पर भी अभी सिध्यान देनी की बात कही खाली पड़े प्लोटों में गंदगी पाय जाने पर प्लोट मालिकों पर पांच-पांच हज़ार उपे जर्माना लगाने के निर्देश दिये सफाई दरोगाउं को अपने शेत्र से 15-15 लापरवाह प्लोट मालिकों की सूची दाने का टारगेट भी दिया गया है नगर निगमा युक्त राजकुमार खत्री ने रविवार को प्रातह जल भरावाले स्थानों का भ्रमन करते हुए उन्होंने यादो कॉलोनी द्वार का बिहार कॉलोनी यश बिहार कॉलोनी तीरुपती पूरम कॉलोनी सहित अन्यश्वित्रु के जल भरावाले संभावित स् वोगक नगर नाया टबकी ओर्णाम स्थाओगवार को चाहता है अधरे नगरे टेड़ी जारे परत्प्साओव आपकान इंता इंता है आपकोन आपकानी आपके इंता है आपकोन इंता है आपके नगर में अनुभभी एबं प्रजिस्टिट विशिश्यग्यों की टीव पता है पारश विद्या विहार स्कूल के सामने इली रोड सागर